आज हम लोग रसाइन विज्ञान में 12th कलास के विलियन चेप्टर का एक महत्पूर्ण टॉपिक आदर्ष विलियन आईडियल सॉलूशन और वास्तविक विलियन रियल सॉलूशन को जानने समझने का प्रियास करेंगे साथ ही साथ राउल्ट के नियम को समझने का प्रियास करेंगे तो जैसा की परिभासा लिखा गया है कि ऐसा विलियन जो सभी परिस्थितियों में राउल्ट के नियम का सत परतिसत पालन करता है उस विलियन को आदर्स विलियन कहा जाता है और जो विलियन आंसिक रूप से पालन करता है अर्थात सव परतिसत नहीं कर पाता है थोड़ा कम कर पाता है ऐसे विलियन को आदर्स विलियन रियल सॉलूसन कहा जाता है अब हम बात करते हैं राउल्ड के नियम का तो हम का सकते हैं कि किसी विलियान का वास्पदाब वैपर प्रेशर शुद्ध विलायक के शुद्ध विलायक के वास्पदाब अर्थाथ प्रेशर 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 यूर्ण विलायक के मौल एंस मौल एंस एक्स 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 गुनान भाल के बराबर होता है अर्थात राउल्ट के नियम के अनुसार पी एस बराबर पी ए बराबर पी जीरो ए एंस एक्स ए जहां पर पी एस विलायक विलियन का वास्पदाब है पी ए विलायक का वास्पदाब है पी जीरो ए सुध विलायक का वास्पदाब है एक्स ए विलायक का मोल अंस है और एक्स बी विलायक का मोल अंस है तो इस तरह से हम पहले से भी जानते हैं कि यदि किसी विलियन के सभी घटक के मोल अंस को जोर देते हैं तो उसका मान एक हो जाता है अब इसकी सहाइता से एक्स बी का मोल अंस ग्याद कर सकते है या एक्स ए का मोल अंस ग्याद किया जा सकता है यहाँ पर अगर यह कोई पात्र है और इस पात्र में विलायक की कुछ मात्रा है और इसी पात्र में विलायक की कुछ मात्रा है अर्थात एस में अगर हम बात करते हैं यह विलायक है और विलायक को ए से सूचित करते हैं और इस में यह विलाय है और विलायक को हम बी से सूचित करते हैं अगर इस दोनों को मिला देते हैं विलायक को तब बन जाता है विलियन सॉलूशन अब इस विलियन का हम बात करते हैं दरवमान अन्स की बात करते हैं इसके लिए सूत्र होता है डाबलू ए बटे डाबलू ए अपलस डाबलू बी इस सूत्र से ग्याद कर सकते हैं मतलब यह जो दरवमान अन्स है यह दरवमान अन्स किसका है विलियन के विलियन के दरवमान अन्स है यह और यह विलियन का दरवमान अन्स है ता इसको हम लोग डाबलू बी डाबलू ए अपलस डाबलू बी डाबलू बी बटे डाबलू एस यहां पर डाबलू ए बटे डाबलू एस से ग्याद कर सकते हैं अब आप इस के इस विलियन के अगर हम लोग ग्याद करें ग्याद करें ग्याद करें विलायक तो इसको एक्स ए से सूचित करेंगे तो यह पराबर एन ए बटे एन ए पलस एन बी इसको खंडित करेंगे अगर हम लोग बात करेंगे विलायका मोल अंस की बात करेंगे तब हम कह सकते हैं एक्स बी तर नंबर ओफ बटे नंबर ओफ ए और यह है बी इसको हम कह सकते हैं डबलू बी बटे एम बी डबलू ए बटे एम ए अपलस डबलू बी बटे एम बी अर्थात आवस्यक्त अनुसार हम लोग विले और विलायक का दरपमान अंस ग्यात करने के साथ साथ जहां आवस्यक्ता लगेगा वहां हम उसके मोल अंस को भी ग्यात कर सकते हैं और इस वीडियो पर अधिक से अधिक ध्यान देने पर बहुत सारी जानकारी स्वता हो जाती है धन्यवाद पिलाओ प्यात